जय श्री राम मित्रों, स्वागत है आपका अपना चैनल अध्यात्म एवं दिव्य ज्ञान पर। आप सभी को Mokshada ekadashi की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान विष्णु की कृपा सदा आप सभी पर बनी रहे। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि साल 2024 में Mokshada ekadashi kab hai, Mokshada ekadashi की तिथि, समय, मुहूर्त, महत्व, पूजा विधि, पारण विधि और Mokshada ekadashi की कथा के बारे में। मित्रों, हिंदू धर्म में पूजा पाठ का काफी ज्यादा महत्व है। हर साल margshirsh माह की ekadashi का काफी महत्व होता है। इसमें पड़ने वाली ekadashi को Mokshada ekadashi के नाम से जानते हैं। Mokshada ekadashi में भगवान विष्णु की पूजा का विशेष महत्व होता है। इस ekadashi का ताल्लुक पितरों से है। इस बार ekadashi kab hai और पूजा विधि क्या है, इसके बारे में जानते हैं। इस बार Mokshada ekadashi 11 december 2024 दिन बुधवार को पड़ रही है। Mokshada ekadashi तिथि की शुरुआत 11 december को प्रातः तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर होगी और समाप्ति अगले दिन 12 december को प्रातः एक बजकर दस मिनट पर होगी। पारण का जो समय होगा वह 12 december को प्रातः छह बजकर अट्ठाईस मिनट से प्रातः आठ बजकर सैंतालीस मिनट तक है। Mokshada ekadashi के दिन ब्रह्म बेला में उठकर घर की साफ सफाई करें। दैनिक कार्यों से निवृत्त होने के बाद गंगा जल युक्त पानी से स्नान करें। अगर सुविधा है तो गंगा समेत पवित्र नदी में स्नान करें। इस समय आचमन कर व्रत का संकल्प लें और पीले वस्त्र धारण करें। अब तिलांजलि करें। इसके लिए हथेली में तिल और जल लेकर सूर्यदेव को अर्घ दें। साथ ही बहती जलधारा में तिल प्रवाहित करें। इसके बाद पंचोपचार कर विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा करें। भगवान विष्णु को पीले रंग का फूल, चंदन, तिल, जौ, अक्षत, दुर्वा आदि अर्पित करें। इस समय पवित्र ग्रंथ गीता के एक अध्याय का अध्ययन करें और श्रवण करें। अंत में आरती कर सुख समृद्धि और पूर्वजों को मोक्ष प्राप्ति हेतु कामना करें। दिन भर उपवास रखें। संध्या काल में आरती कर फलाहार करें। विशेष कार्य में सफलता प्राप्ति हेतु निर्जला उपवास भी रख सकते हैं। जो भी व्यक्ति ekadashi का व्रत रख रहा है वो इस दिन सुबह स्नान करने के पश्चात व्रत का संकल्प लें। इसके बाद भगवान श्री हरि विष्णु और भगवान बांके बिहारी की विधि विधान से पूजा करते हुए उन्हें धूप, दीप, फूल अर्पित करें। साथ ही श्रीमद् भागवत गीता का पाठ करें। इस दिन जरूरतमंदों को गर्म कपड़े बांटे। अगले दिन ekadashi का व्रत का पारण करने से पहले गरीब ब्राह्मण को भोजन कराएं और सामर्थ्य अनुसार दक्षिणा दें। ऐसा करने से भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है। आइए अब जान लेते हैं महत्व के बारे में।
वेद पुराणों और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की ekadashi के दिन ही भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का संदेश दिया था। इसलिए इस ekadashi के दिन गीता जयंती भी मनाई जाती है। ऐसी मान्यता है कि जो लोग इस दिन पूर्वजों का तर्पण करते हैं उन्हें पितृदोष से मुक्ति मिलती है, साथ ही साथ उनका जीवन काफी सुखमय गुजरता है। आइए जान लेते हैं इस दिन करने वाले उपायों के बारे में। जिस लड़के या लड़की के शादी में विलंब हो रहा है और मन योग रिश्ता नहीं मिल रहा है, वे लोग इस Mokshada ekadashi का व्रत रखकर केले के पेड़ के नीचे चने की दाल अर्पित करें और भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा करें। ऐसा करने से जल्द ही शादी संबंधित समस्या दूर हो जाती है। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा लेना, क्योंकि मैं इस चैनल पर हिंदू सनातन धर्म से जुड़ी सभी व्रत त्योहार, पूजा पाठ और वेद पुराणों में वर्णित सिद्ध चमत्कारी मंत्रों का वीडियो रेगुलर बेस पर लेकर आता रहता हूं, जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप इसका लाभ प्राप्त कर सके। धन्यवाद।